जय हिंद साथियों, मैं डॉक्टर संग्राम पाटील इंग्लैंड से बात कर रहा हूँ। साथियों, वायरस का जो पैंडेमिक शुरू हुआ है दिसंबर 2019 से, यह चाइना से इसकी जर्नी शुरू हुई है और पूरी दुनिया एक ग्लोबल हो गई है आजकल। तो एक आ, किसी कॉर्नर में दुनिया के कहीं वायरस का आउटब्रेक हो जाता है और वहाँ से अगर लोग ट्रैवल कर जाते हैं अलग अलग पार्ट्स में, तो ये ग्लोबली इसका रिलेवेंस हो जाता है। जैसे ओरिजिनल जो कोविड नाइन्टीन का वायरस है ये पूरी दुनिया में फैल गया, लेकिन वायरस जैसे म्यूटेट होता है अलग अलग पार्ट्स में, तो वो वायरस वहाँ का लोकल वायरस भी और फैल जाता है। ओरिजिनल वायरस तो रहता ही है और उसके बाद में ये म्यूटेंट वेरिएंट जो रहते हैं ये भी फैलते हैं। इनमें कुछ ज़्यादा असरदार होते हैं, मतलब ज़्यादा रिस्की होते हैं, ज़्यादा फैलते हैं या ज़्यादा सीरियस डिसीज करते हैं या कुछ कम करते हैं। जो ज़्यादा फैलते हैं और ज़्यादा बीमारी पैदा करते हैं, लोगों की जान लेते हैं, ऐसे वायरसेस को वेरिएंट ऑफ कंसर्न वीओसी कहा जाता है। तो इनमें अब तक एक यूके में केंट वेरिएंट आया जिससे भारत में भी केसेस बढ़े थे। यूके में जो सेकंड वेव आया ये बढ़ गया था। ब्राज़ील का वेरिएंट है, साउथ अफ्रीका का वेरिएंट है, अमेरिका के कैलिफोर्निया और अलग अलग पार्ट में वेरिएंट्स आ गए। और अब इंडिया में अक्टूबर से जो वेरिएंट चल रहा है वह है B one point six one seven. ये इंडिया में फैला और खास करके इंडिया में जब ये बड़े बड़े मेले लगे, गैदरिंग्स हुए, इलेक्शन की रैलीज हुई, इसमें से अब पूर, पूरी इंडिया में ये फैल गया। लेकिन जैसे इंडियंस बाहर ट्रैवल करने लगे तो वो बाहर भी आ गया। तो अब तक ऐसे पता चला है कि कम से कम 44, 44 कंट्रीज में यह फैल गया है, जिसमें सबसे ज़्यादा यूके में इसका फैला हुआ है, यूएस में हुआ है और दुनिया के अलग अलग देशों में हुआ है। और ये जो इंडिया का B one point six one seven जो वायरस है, इसकी खासियत यह है कि ये ज़्यादा फैलता है। जैसे यूके का केंट वेरिएंट ज़्यादा फैलता है, 60 से 70 प्रतिशत ज़्यादा ओरिजिनल वायरस से, वैसे ही उतने ही लेवल तक ये फैलता है, ऐसे अब साइंटिस्ट लोगों का मानना है। तो इसकी वजह से ज़्यादा लोगों को संक्रमण होता है, ज़्यादा लोग बीमार होते हैं, लेकिन अब तक ये नहीं तय हुआ है कि इससे ज़्यादा गंभीर बीमारी होती है क्या, तो ऐसे कुछ इसका पुख्ता सबूत नहीं मिला है। दूसरी बात यह है कि इस वायरस को जो दवाइयाँ है, स्टेरॉइड और बाकी जो ट्रीटमेंट की जा रही है, ये उतना ही रिस्पॉन्स करती है या नहीं, ये भी फिक्स नहीं है। कुछ लोगों को ऐसा डाउट है कि शायद ये ट्रीटमेंट को थोड़ा बहुत रेजिस्टेंट करता हो, लेकिन इसके भी अभी कोई ठोस आधार आ, सामने नहीं आया है इसके लिए।
और वैक्सीन के लिए इसकी एफिकेसी ऐसा डाउट है कि शायद वैक्सीन थोड़ा बहुत कम असरदार हो ये न्यू वेरिएंट के लिए, लेकिन ये कंप्लीट इसका असर ना हो, बिल्कुल भी असर ना हो, ऐसा कोई नहीं मान रहा है। तो वैक्सीन अभी भी इस पर काम कर रहे हैं इंडियन वेरिएंट पर। तो अब ये बात WHO ने मानी है कि ये वेरिएंट फास्ट फैलता है और ये दुनिया के काफ़ी हिस्सों में ऑलरेडी फैल चुका है। तो उन्होंने अभी कुछ दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें इंडिया में जो वेरिएंट पाया गया था, उसको वेरिएंट ऑफ़ कंसर्न डिक्लेयर किया है। इंग्लैंड में भी पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड ने इसको वेरिएंट ऑफ़ कंसर्न करके डिक्लेयर किया है। इसको अब V O C twenty first April zero two ऐसे कहा जाता है। तो अब इंग्लैंड में जब सेकंड वेव पूरी तरह से लगभग कंट्रोल हो गई है, यहाँ पर स्कूल काफ़ी दिनों से शुरू है और स्कूल में बच्चों को मास्क लगाना कंपलसरी है और अब अनलॉकिंग भी शुरू हो गया है इंग्लैंड में। मतलब लोग मार्केट्स खुल रहे हैं, मिड मई से अब काफ़ी सारे जो फैसिलिटीज़ है वो खुल जाएँगे, इंडोर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस, होटल्स खुल जाएँगे, रेस्टोरेंट्स खुल जाएँगे सत्रह मई के बाद में। तो स्कूल में भी बच्चों को मास्क क्लासरूम में लगाना बंद हो जाएगा, ऐसा गवर्नमेंट इंडिकेशन दे रही है। लेकिन एक तरफ़ ये इंडियन वेरिएंट यूके में फैल रहा है, बोल्टन, लंदन, जहाँ पर इंडियन कम्युनिटी रहती है, ऐसे जगह पर इसका फैलाव बढ़ गया है। और यहाँ पर इंग्लैंड में इंडियन वेरिएंट के तीन म्यूटेट म्यूटेंट पाए गए हैं। तो शुरू में जो ओरिजिनल आया है वह B one six one seven है, लेकिन B one six one seven point two और B one six one seven point three ऐसे तीन म्यूटेंट यहाँ पर पाए गए हैं। और इसमें का जो B one point six one seven point two है, ये सबसे ज़्यादा पाया गया है। इसके केसेस काफ़ी फास्ट बढ़ गए हैं। तो इसके लास्ट जो आंकड़ा था ये 520 केसेस पाए गए थे इसके। तो ये एक इसकी चिंता यहाँ के पब्लिक हेल्थ को है, डॉक्टर्स को है, जो मेडिकल फ़ील्ड के जो इंटेलेक्चुअल्स है उनको है। तो गवर्नमेंट जब कहती है कि मास्क क्लासरूम में से हटाया जाए बच्चों का, लेकिन बाकी जो एरियाज है जैसे कैंटीन है और जहाँ पर बच्चे आपस में घुल मिल जाते हैं वहाँ पर मास्क रहने दिया जाए। तो एक्सपर्ट्स का अभी ये कहना है कि क्लासरूम में भी मास्क अभी रखने चाहिए इस महीने महीने, और अगले महीने सब कुछ अगर ठीक रहता है तो मिड जून में मास्क बंद करने चाहिए, नहीं तो ये जल्दबाजी होगी और बच्चों के द्वारा फिर जो बचे हुए लोग हैं, घर के लोग रहते हैं, जो एट रिस्क रहते हैं, उनमें ये वेरिएंट अगर फैलता है और अगर वैक्सीन को ये ठीक से रिस्पॉन्स नहीं करता है तो और एक वेव पैदा हो सकती है इसकी वजह से, ऐसा इनका मानना है। लेकिन कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि ये बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं होगी, बहुत बड़ी इससे दिक्कत नहीं होगी। तो अब ये देख, देखते हैं कि अगले हफ़्ते में गवर्नमेंट क्या डिसीज़न लेती है। तो साथियों, समरी यह है कि इंडियन वेरिएंट जो है ये थोड़ा सा ज़्यादा फैलता है लोगों में, शायद ये ट्रीटमेंट को कम रिस्पॉन्ड करता हो, शायद ये वैक्सीन को थोड़ा बहुत कम रिस्पॉन्ड करता हो, लेकिन एक बात तय है कि ये ज़्यादा फैलता है। तो हमें सावधानी रखनी चाहिए कि मास्क लगाकर ही बाहर निकले। अगर किसी को लक्षण आ जाते हैं बुखार, खांसी, तो आप जल्दी से जल्दी खुद को सेल्फ आइसोलेट उसी दिन कर ले और टेस्टिंग करा ले। और अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है तो आपके लक्षण क्या है उसके हिसाब से ज़्यादातर लोगों को कुछ ट्रीटमेंट नहीं लगती है। अगर गंभीर लक्षण हो जाते हैं जो छठे सातवें दिन के बाद ज़्यादातर लोगों में आते हैं तो आपको स्टेरॉयड, चेस्ट का, छाती का एक्सरे वगैरह लग सकता है। इस तरह की सावधानियां हम बरते, भीड़ में ना जाए, भीड़ का आयोजन ना करे और एक दूसरे के घर बिल्कुल ना जाए। अगर किसी को मिलना भी पड़े तो आप छह फीट की दूरी से मिले, मास्क लगाकर मिले, हाथ की जो क्लीनलीनेस है बार बार हाथ धोते रहे या सैनिटाइजर लगाते रहे। इन सिंपल चीज़ों का अगर हम ध्यान रखें तो हम इससे बच सकते हैं। संक्रमण कम से कम होगा तो कम से कम लोग बीमार हो गए और हमारी जो हेल्थ सिस्टम पे जो अब प्रेशर आ गया है, लोड आ गया है, ये भी कम हो जाएगा। साथियों, मैं आशा करता हूँ कि यह अपडेट आपको अच्छा लगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कीजिए। जय हिंद साथियों।